आउज़ बिल्लाहिमिने शेटवानिर वजीम पिस्मिल्लाहित वाह्मान रहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मुषिंद रजा और आप लोग देख रही है 24R7 टीचर्स ऑनलाइन दोस्तों हमारी डिटा कमिनिकेशन की क्लास चल रही है और हमने पिरियोडिक और नॉन पिरियोडिक सिगनल्स के बारे में पढ़ा था दोस्तों हम अपने डिसकेशन जो है वो इन सिगनल्स के उपर अभी जारी रखेंगे और आज की क्लास के अंदर हम लोग देखेंगे कि पिरियोडिक सिगनल्स क्या होते हैं और इनको हम विदिन डिटेल देखेंगे इस पे जो fine wave होती है उनका क्या concept है उसको देखेंगे तो दोस्तो आज की class शुरू करने से पहले हम ये देख लिते हैं कि हमने अपनी पिछली class के अंदर क्या पढ़ा था दोस्तो पिछली class के अंदर हम लोगों ने बात की OFI model की उसके साथ ही हमने देखा कि उसमें कौन सी OFI model के अंदर lags होती हैं कमिया होती हैं उनको देखा उसके साथ हमने OFI model की एक layer यानि के physical layer की बात की जिसके उपर signals travel करते हैं और इसमें हम लोगों ने analog signal, digital signal, periodic signal और non periodic signals को देखा ना सिरस देखा बलके इनके दर्मियान जो difference है वो with the help of different examples मैंने आप लोगों को समझाया दोस्तों यहां तक तो थी हमारी पिछली class आज की class के अंदर दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हम जो है अपनी discussion fine wave यानि के periodic signals के उपर जारी रखेंगे और इसमें देखेंगे कि एक जो fine wave होती है उसके अंदर जो three component है जिसमें amplitude है period या frequency है या phase है वो क्या होता है और उसको कैसे calculate किया जाता है तो यह हमारी आज की class का topic है तो चलिए दोस्तों हम आज की class शुरू करते हैं और आज की class में हम देखते हैं periodic signals को और इसमें इसके जो three component है उनको देखते हैं इसमें जो हमारे पास fine wave है इसके तीन main attribute या component होते है उसमें जो पह है एक amplitude है एक period या जिसको हम frequency भी कहते हैं वो है और तीसरा जो है वो हमारे पास phase है हम बारी बारी इन components को देखते हैं और with the help of a diagram example मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि amplitude क्या है period क्या है और phase क्या है यहां पे सबसे पहले हम amplitude को देखते हैं जो की attribute है fine wave का it is equal to vertical distance from a given point to the wave from the horizontal axis कि यह आपका vertical distance है horizontal axis के उपर जिसको हम amplitude कहते हैं यहां पे दोस्तों आपको सक्रीन के उपर एक fine wave नज़र आ रही है बलके दो fine wave नज़र आ रही है एक black color की है और एक आपका जो है orange color है I think यह yellow color है तो यहां पे आप अगर देखें तो हमें जो है इसका amplitude नज़र आ रहा है इसके दर्वियान के अंदर जो है बलकुल एक horizontal line है इस horizontal line से उपर का distance vertical distance और इस line से नीचे का distance जो vertical distance है यानि कि जहां पे यह इस वकत करसर है वाउस का तो इस point से लेकर उपर इस line तक यह distance आपका amplitude कहलाता है और नीचे अगर हम आएं तो यहां पे इस वकत जहां पे करसर है यहां से लेके इस line horizontal line तक जो है इसको हम amplitude कहते हैं इसके बाद दोस्तों हमारा जो second attribute है वो है हमारे पास इसमें जो है free period ये frequency है अग इस amplitude के अंदर भी हमारे पास जो है एक maximum amplitude है और एक minimum amplitude है जो इस horizontal line से उपर है वो आपका maximum amplitude है और जो नीचे है वो आपका minimum amplitude है तो इसके बाद हमारे पास जो दूसरा है वो period है अब period क्या है period is the amount of time in second in a signal need to complete a cycle कि ये जो हमारे पास different sign wave के अंदर cycles बान रही है तो ये कितने time period के अंदर जो है वो complete होते है इसको हम period कहते हैं frequency क्या है number of cycle completed in one second के एक second के अंदर जितने cycle complete होते हैं उसको हम frequency कहते हैं इसके बाद है unit of period period is expressed in seconds तो ये इसका unit है तो यहाँ पे अगर हम देखें अपनी इस example के अंदर तो यहाँ पे आपको period नज़र आ रहा है कि ये जो एक fine wave है ये कितने period के अंदर जो है वो complete होती है और फिर ये देखें यहाँ से लेकर और यहाँ तक जो है ये इसकी period या frequency है कि एक second के अंदर कितना time लगता है complete होने के अंदर और कितना time required है इस cycle को complete होने में इसके बाद दोस्तो हमारा जो third attribute है वो है phase अब phase क्या है कि हमारे जो fine wave है वो कितने position के साथ जो हो चेंज होती है उफ को हम shift होती है उफ को हम phase कहते है अब यहाँ पर देखें आपको दो fine wave नवर आ रही है एक black color की एक जो है वो yellow color की है I think कि यह जो है इनकी position देखें एक यह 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 जा रही है और दुफरी black जा रही है तो इसके दर्बियान जो फाफला है कि जितना यह shift हुई है अब यह देखें यह अगर हमें इस dark thick line को देखें तो उससे आपकी dotted valley line थोड़ी सी आगे है तो इन दोनों का जो दर्बियानी फाफला है यह basically आपका phase है कि कितनी आपकी fine wave आगे या पीछे या कहीं पर जो है वो shift होई है इसको हम phase कहते हैं दोस्तों यह था हमारा fine wave की जो टीन attribute है mean वो एक amplitude मैंने आपको बताया एक period या frequency बताया तीसरा जो है वो phase बताया अब हम अगली slide के उपर चलते हैं और देखते हैं कि हम इनको कैसे calculate करते हैं यहाँ पे आपको examples नवर आ रही है एक example है period या frequency calculate करने के लिए a fine wave has a frequency of six hertz what is period यह एक question है इसके बाद दूसरा है a fine wave complete one cycle in four seconds what is the frequency ओपर वाले में हमने period calculate करना है और नीचे वाले में हमने frequency calculate करनी है तो दोस्तों इसका जो formula है period को calculate करने का वो small t sorry big t capital t equals one divided by f यह निके one divided by frequency और इसी तरह अगर हमने frequency calculate करनी है इसको रिप्रिजेंट किया जाता है small f के साथ equals one divided by t t similar time है तो यहां पर एक table दिखाया जा रहा है जो के period और frequency को रिप्रिजेंट कर रहा है इसमें seconds जो है वो one second यह आपका one hertz उसके बाद है millisecond यह आपके ten wave to power minus three eight आ जाएगा kilo hertz की अगर हम बात करते हैं तो यह ten wave के पार three तो इसी तरह यह पूरा complete table है अब हम इस question को solve करते हैं यहां पे आपको right side में जो है वो solution नज़र आ रहा है कि हमारे पास जो period है इसका formula हमें बताया गया है one divided by frequency time के लिए तो हमारे पास जो है one आ गया और frequency के अंदर जो है वो six hertz आ गया तो हमने जब one divided by six किया तो हमारे पास 0.17 seconds के अंदर जवाब आ गया और यह हमारी frequency है अब इसके बाद हम लोगोंने क्या करना है इसके बाद हम लोगोंने अगली example यानि के यह दूसरा जो question है इसके अंदर हमने frequency calculate करनी है तो जो frequency का formula है वो है f equals one divided by time t तो यहां पर हमारे पास four seconds है तो one divided by four seconds आ जाएका तो 0.25 hertz जो है यह आपकी frequency है तो इस तरीके से हम period या frequency को calculate कर सकते हैं इसके बाद दोस्तो हमारी जो second attribute था वो सी period या frequency था इसके बाद अगला जो attribute था वो हमारे पाफ फेज था और फेज के अंदर हम लोगोंने पड़ा the phase shift how far the function is shifted horizontally from the usual position कै कैसे आपकी fine wave जो है वो अपनी position चेंज करती है और shift होती है अब फेज के अंदर ही the phase describe the amount of shift of the wave कै कि कि amount के साथ जो है वो आपकी fine wave जो है वो shift होती है इसी तरह 8 indicates start of the first cycle यह में first cycle और second cycle के बारे में भी बिताती है इसके बाद है phase is measured in degree phase जो है उसको degrees के अंदर measure किया जाता है इसमें 360 होता है 180 degree होता है और यह जो degrees है यह हमारे equivalent होती है 2 pi radius और for example अगर हमारे पा 1 degree है तो यह 2 pi divided by 360 आजाएगा 360 जो है वो total आजाएगा और उसके बाद 2 pi आजाएगा दोस्तों यह जो different degrees है यह भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे आपको पहली slide पर आ रही है जो के 0 degree है अब यह एक fine wave है तो यह fine wave यहाँ पर तो आपको blocks नजर आ रहे हैं तो यहाँ एक red color की मैंने आपको दिखाई है कि यह एक इसका complete cycle हो रहा है तो यह एक fine wave है जिसकी degree जो है वो video है अगली जब हम fine wave देखते हैं तो उसमें आपको समझाएगा कि कैसे यह degrees change होती है अगली fine wave आपको नजर आ रही है तो यहाँ पे देखें कि जो fine wave start होती है वो यहाँ से हो होती है तो यह जब complete होंकि एक fine wave तो यहाँ पे होगी तो यह देखें कि यह बाहिर से जो है वो अगर हम इसको कुछ portion जो है वो बाहिर की जानिब है तो यह जो इसका half area है इसको हम 2 YouTube में तक्सीम करें एक हिसा इसका बाहिर की तरफ है और बाकी के जो हिस्प्वे हैं वो अं तो एक बटा चार जो है वो यह आ जाएगी तो जब एक बटा चार होगी तो उस वकट आपकी जो डिग्री होगी इस स्वाइन वेव की वो नवे डिग्री होगी इसी तरह अगली जो हम एक्जेंपल देखने वाले हैं इसके अंदर देखें कि आपकी जो एक स्वाइन वेव ह बाहिर से start हो रही है पहले इसका एक हिसा बाहिर सा अब इसके दो हिसे यानि कि ये one half जो है वो बाहिर है one half जो है वो अंदर मतलब इस line से जो vertical नजर आ रही है उससे अंदर है तो ऐसी जब आपके पास sign wave आएगी तो उसको हम 180 degree कहेंगे इसके बाद जो last example है वो देखें कि आ बाहिर है और ये बाहिर से ये complete यहां तक हो रही ही है तो इसको हम जो है 270 degree कहेंगे तो दोस्तों ये कुछ degrees की example थी अब अगली slide के उपर जो है मैं आपको phase calculate करना सिखा देता हूं यहां पे है a sign wave is offset 1 over 6 of cycle with respect to the time 0 what is the phase of in radius के हमारे पास जो है एक sign wave है जिसका जो cycle है वो 1 over 6 है और इसका जो time है वो 0 है हमने phase calculate करना है लेकिन हमने phase जो है वो radius के अंदर calculate करना है पहले जो है हम इसका phase calculate करेंगे normal और फिर मैं आपको radius के अंदर calculate करना भी सिखाता हूं तो सबसे पहले जो है हम यह देख लेते हैं कि हमारा जो one cycle है वो 360 degree के equal है यह हमने पिछली flight पे भी पढ़ा है बढ़ते हैं इसके solution की तरफ तो यहां पे देखें हमें जो phase का form दिया गया है वो है 1 divided by 6 यह में cycle है जो के question के अंदर दिया गया है multiply by 360 360 जो है वो हमारे पास degree है तो जब एक तक्सीम 6 हो और जिस रकम के नीचे जो है वो कुछ भी ना हो तो हम उसको divided by 1 कार लिखते हैं तो यह हमारा 360 divided by 6 आ जाएगा जब हमने 360 को 6 के साथ तक्सीम किया तो हमारे पास 60 degree जो है वो जवाब आ गया phase आ गया यानिकि हमारी जो है वो phase इस sine wave का जो के हमें question के अंदर दी गई है वो 60 degree है इसके बाद अब हमने इसको radius के अंदर convert करना है तो मैंने आप लोगों को पिछली flight के उपर दिखाया था कि अगर 1 degree है तो वो हमारा 2 pi divided by 360 degree होता है अब देखें हमारे पास जवाब आया है वो 60 degree आया तो हम क्या करेंगे 60 degree multiply by 2 pi और divided by 360 यानिके 360 अब हम इसको कैसे calculate करेंगे pi की value आप सब लोगों को पता है कि वो हमारे पास 3.146 होती है तो हम यह करेंगे के 60 into 2 multiply by 3.146 जो के pi की value है और divided by 360 आ गया जब हमने 3.146 को तक्सीम किया 360 के साथ तो हमारे पास जवाब है वो 0.0087 आ गया इसको हमने multiply by 2 करना है तो वो हमारे पास 0.0174 आ गया और 60 degree रह गए जब हमने 60 को multiply किया 0.0174 के साथ तो हमारे पास जवाब है वो 1.04 आ गया जो के radius के अंदर जवाब आ गया क्यूंकि हमने उसमें उपर radius लिया है जो के 2 pi divided by 360 है तो यह है दोस्तों phase को calculate करने का तरीका पहले हमने जो है simple phase calculate किया और उसके बाद जो है उसी phase को convert किया into the radius और radius के लिए हमने जो है वो 2 pi divided by 360 लिया और pi की value हमने put की इसके साथ 3.146 उमेद है आपको यह phase calculate मैंने किया है in radius भी और in normal यह simple यह आप लोगों को समझ आ गया होगा दोस्तों यह थी हमारी आज की class आज की class के अंदर जो है हम लोगोंने काफे कुछ इंशाल्ला सीखा है आज की class खतम करने से पहले हम लोग अपनी जल्दी से notebook open कर लें और यह एक छोटे सी exercise है इसको write down कर लें इसमें करना क्या है आपने a fine wave has frequency of 60 hertz what is the period के एक fine wave है जिसकी जो frequency है वो 60 hertz है और आपने period calculate करना है दूसरा इसके अंदर question क्या है a fine wave complete one cycle in 100 seconds what is the frequency के एक fine wave है जो अपने एक cycle complete करती है 100 seconds के अंदर और आपने इसकी frequency बतानी है a fine wave is offset 1 divided by 4 of cycle with respect to the time 0 what is the phase in radius अब आखरी जो question है उसमें हमसे यह पुछा गया है कि हमने phase calculate करना है ना सिरस normal calculate करना है बलके radius के अंदर भी calculate करना है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की class आज की class से इंशाला आप लोगों ने काफी कुछ सीखा होगा आज की class के अंदर जो हम लोगों ने देखा जो हमारे पास एक fine wave है या जो periodic signal है उसके जो main तीन attributes है जिसमें amplitude है, period है, frequency है और phase है इसको हमने देखा ना सिरस देखा मैंने आपको calculate करना भी सिखाया कि कैसे हम period को calculate करते हैं, कैसे हम frequency को calculate करते हैं और कैसे हम phase को calculate करते हैं कैसे हम normal phase को calculate करते हैं और कैसे हम radius के अंदर calculate करते हैं दोस्तों आज के क्लास हम यहीं पर अपनी खत्म करेंगे और आखिर में फिर आप लोगों को यही कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो आपने लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स की सूरत में अपना फीडबैक आप लोगों तक पहुंच सकें और आप उससे सीख सकें दोस्तों मिलते हैं अगली डेटा कमिनिकेशन की क्लास में उसकत तक के लिए अला हाफिज